नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले एक नजर आज की टॉप हेडलाइंस पर। AndhraPradesh में पीएम मोदी की भव्य रैली, चंद्रबाबू नायडू और पवन कल्याण रहे मौजूद, बीजेपी कार्यकर्ताओं में दिखा जबरदस्त उत्साह। राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा का समापन, मुंबई में भाजपा पर जमकर बरसे, बोले सच्चाई और हिंदुस्तान हमारे साथ, जांच एजेंसियों को दी धमकी। दिल्ली के सीएम केजरीवाल की बड़ी मुश्किलें, ईडी ने जारी किए दो नए समन, पार्टी ने बताया केजरीवाल को गिरफ्तार करने का बैकअप प्लान। Bihar में Seat Sharing पर बवाल, NDA में हलचल हुई तेज तो महागठबंधन में Seat Sharing पर मचा घमासान। Mahadev App मामले में बड़ी कार्रवाई, Lok Sabha चुनाव से पहले Bhupesh Baghel की बड़ी मुश्किलें, पूर्व सीएम के खिलाफ मुकदमा दर्ज। सबसे पहली खबर में बात पीएम मोदी की। चुनाव आयोग ने तारीखों की घोषणा कर दी है। इसके बाद पूरे देश में आचार संहिता लागू हो गई है। Lok Sabha चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद सभी पार्टियां एक्टिव मोड पर आ गई हैं। वहीं आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने AndhraPradesh में भव्य रैली की, जिसमें पीएम मोदी के साथ चंद्रबाबू नायडू और पवन कल्याण मौजूद रहे। इस बार दक्षिण राज्यों की जनता को मनाने के लिए पीएम मोदी 15 मार्च से ही दक्षिण राज्यों के पांच दिनों के दौरे पर हैं और पीएम मोदी ने तमिलनाडु से बीजेपी के प्रचार का आगाज कर दिया है। आज जबरदस्त तरीके से AndhraPradesh में पीएम मोदी की रैली देखने को मिली।
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी कल एक टेलीविजन चैनल के प्रोग्राम में, कल दिन भर वो साउथ में थे, सिर्फ एक टेलीविजन चैनल के प्रोग्राम में आने के लिए वो दिल्ली आए, फिर सवेरे वो चले गए। ये कहते हैं मेहनत। और उसके बाद जिस तरह से बवाल, वहां पे लोग बिजली के खंभों पे खड़े थे, प्रधानमंत्री हाथ जोड़ रहे हैं। आप ये देखिए कि किस तरीके से पब्लिक के साथ कनेक्ट है ये सारे लोग। ये मोदी विरोधी गैंग जो एक महीना पहले से वो कह रहा था कि बीजेपी नॉर्थ में जीत जाएगी, साउथ में कांग्रेस पार्टी मजबूत है, वहां पे कांग्रेस पार्टी बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी को सीटें नहीं जीतने देगी, there is a divide between north and south, Bharatiya Janata party south में कहीं है ही नहीं। आज माजरा क्या है? AndhraPradesh के अंदर एटलीस्ट 90% सीट लेने की कैपेसिटी में प्रधानमंत्री मोदी आज खड़े हैं और भीड़ इस बात की गवाही दे रही है। तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, हर जगह भारतीय जनता पार्टी ने जो मेहनत किया है वो ऐसा लग रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी ये अपने विरोधियों के थ्योरी को डिस्प्रूव करने के लिए, उनको गलत साबित करने के लिए इतना सारा मेहनत कर रहे हैं।
जी, अगली खबर में बात राहुल गांधी की। मणिपुर से मुंबई तक भारत जोड़ो न्याय यात्रा के बाद कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने बीजेपी पर हमला बोला है। राहुल गांधी ने मुंबई न्याय संकल्प यात्रा के मौके पर कहा कि सत्तारूढ़ बीजेपी शोर बहुत मचाती है, लेकिन उसमें संविधान को बदलने का साहस नहीं है। आगे कहा कि जो सच के साथ चलते हैं वो कभी घबराते नहीं, हम अन्याय के खिलाफ लड़ते रहेंगे न्याय का हक मिलने तक। वहीं राहुल गांधी ने देश की जांच एजेंसियों पर भी अपनी भड़ास निकाली और धमकाते हुए सरकार बदलने के बाद देख लेने की बात भी कही। ये किस तरीके का भाषा का प्रयोग?
देखिए, थैंक गॉड ये यात्रा खत्म हुआ, लेकिन अब लुट गया सब कुछ, पिट गया सब कुछ, अब करने से क्या फायदा? सर्वे रिपोर्ट्स बता रही है 400 पार। अब अब क्या तैयारी करोगे, क्या नहीं करोगे? सबसे बड़ी चीज इस न्याय यात्रा में सबसे ज्यादा अन्याय किसी के साथ हुआ है तो कांग्रेसी लीडर्स के साथ। बेचारे समझ में नहीं आ रहा अब क्या करें। You are fighting a lost battle. आप वहां पे धमकी दे रहे हैं, तो कोई बता रहा है कि भाई धमकी इसलिए दी जा रही है क्योंकि ये नेशनल हेराल्ड केस में फिर से समन आने वाला है। भाई नेशनल हेराल्ड केस तो मोदी ने स्टार्ट नहीं किया। ये नेशनल हेराल्ड का जो केस है, जो जिसपे ये पूरा गांधी परिवार जो है वो बेल के ऊपर बाहर है, माँ बेटे दोनों, ये तो मोदी ने शुरू नहीं किया। ये तो यूपीए के दौरान ही ये केस चल रहा था, उसी समय ये शुरुआत हुई। तो ये इस तरह की धमकियां, इस तरह ये मुझे लग रहा है कि एक हारा हुआ खिलाड़ी जिस तरीके से बहानेबाजी करता है, आरोप लगाता है, दस तरह की बातें करता है, तो वो राहुल गांधी आज एक पॉलिटिकल लूजर की तरह वो बयानबाजी करने में जुटे हुए हैं।
जी, इस खबर में बात केजरीवाल की। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को ईडी से दो नए समन मिले हैं, जिनमें एक दिल्ली शराब नीति मामले में और दूसरा दिल्ली जल बोर्ड मामले से संबंधित है। वहीं समन मिलने के बाद पार्टी नेता पूरी तरह से बौखलाए हुए हैं। केजरीवाल की कैबिनेट सहयोगी आतिशी ने कहा कि कोई नहीं जानता है कि यह डीजेबी यानी कि दिल्ली जल बोर्ड मामला किस बारे में है। यह किसी भी तरह केजरीवाल को गिरफ्तार करने और उन्हें लोकसभा चुनाव के लिए प्रचार करने से रोकने की एक बैकअप प्लान लगता है। अब बताइए केजरीवाल।
देखिए, ये तो आतिशी मार्लेना को बताना चाहिए कि एक डेढ़ महीने पहले जो ईडी ने छापेमारी की थी आम आदमी पार्टी के एक सांसद के घर पे, केजरीवाल के पीएस के घर पे, भाई हुआ था ना छापेमारी विभव के घर पे, और उस समय यही आतिशी मारलेना प्रेस कॉन्फ्रेंस के कह रही थी कि ये ईडी की गुंडागर्दी है, ईडी सीबीआई मोदी का गुंडा की तरह काम कर रहे हैं। और आज इनकी मेमोरी लैप्स हो गई, कोई जानता ही नहीं भाई किस लिए दिल्ली जल बोर्ड घोटाला है क्या, नहीं जानते हो मैं बता देता हूं। दिल्ली जल बोर्ड घोटाला लगभग 40 करोड़ रुपए का घोटाला है, जिसमें जो लोगों के घर में जो मीटर लगता है, इलेक्ट्रॉनिक मीटर बिजली का, उसमें जिसको आपने ठेका दिया ना, उसमें लोचा है, उसमें पैसे खाए हैं आप लोगों ने। और आज ये कह रहे हैं, और मुझे तो ताज्जुब है कोई टीवी वाला कोई बता भी नहीं रहा। तो एक समन इस चीज के लिए, और दूसरा समन जो है वो समन है कि आप 8 बार नहीं गए हैं और 9वें बार और शायद ये आखिरी बार 21 तारीख की जो डेट है वो मुकर्रर कर दी गई है। केजरीवाल बहुत बड़ी समस्या में अब फंस चुके हैं।
जी, और अब बात बिहार की। लोकसभा चुनाव को लेकर देश भर में राजनीतिक सरगर्मी बढ़ गई है। बिहार में Seat Sharing को लेकर NDA और महागठबंधन में पेच फंसा हुआ है। एक तरफ सीएम नीतीश कुमार ने संजय झा और ललन सिंह के साथ मंथन किया और बैठक के बाद कहा गया कि अभी Seat Sharing को लेकर मंथन का दौर जारी है, जल्द ही पूरे मामले की जानकारी दी जाएगी। वहीं दूसरी तरफ बिहार महागठबंधन में अभी तक सीट बंटवारे पर पार्टियों के बीच एक राय नहीं बन पाई है। कांग्रेस ने राज्य की 11 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर ली है। कहा जा रहा है कि महागठबंधन के अंदर Seat Sharing फार्मूला चुनौती बना हुआ है। हाल ही में सीपीआई माले ने भी राज्य की 8 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ने का दावा किया है। अभी तो बिहार में Seat Sharing पर बवाल मचा हुआ है।
सबके नाखून जो है वो बढ़ते चले जा रहे हैं और सब अपने गठबंधन में जो है वो उसको डैमेज करने के लिए। ये सीपीआई एमएल, ये नक्सली, ये लोग पहले 5 मांग रहे थे, अब नीतीश कुमार बाहर गए, अब इनकी संख्या हो गई 8। भैया आठों हारोगे, तुमको वोट कौन देगा? अब लालू यादव तुमको क्यों देंगे सीट? लेकिन कांग्रेस पार्टी भी जिद पे है, पहले 15 का लिस्ट निकाल देती है, उसके बाद कहती है हम 11 पे लड़ेंगे। लेकिन तेजस्वी यादव, लालू यादव ये कोई कच्चे खिलाड़ी थोड़ी है। किशनगंज आप मांग रहे हो तो वहां तारिक अनवर लड़वाओगे, बेगूसराय मांग रहे हो वहां ये टुकड़े टुकड़े गैंग वाला जेएनयू वाला क्या नाम है, कन्हैया, कन्हैया लड़ेगा। तो कन्हैया को तो लड़ने नहीं दिया जाएगा।
कन्हैया को Bihar में चुनाव नहीं लड़ने दिया जाएगा, ये आरजेडी के लोग बोल रहे हैं। वो क्यों? क्योंकि सीधे सीधे तेजस्वी यादव के लिए वो चैलेंज हो जाएगा, क्योंकि फिर तो लोग जो है वो उसको उससे खतरा है। उसको बोला अगर टिकट देना है, कन्हैया को लड़वाना है, दिल्ली से लड़वाइए। और इधर महागठबंधन में ये सॉरी ये NDA के अंदर में तो भारतीय जनता पार्टी ने तो अपने पैर में कुल्हाड़ी खुद मारी है। कुल्हाड़ी मारी नहीं, कुल्हाड़ी उधर रखा हुआ था, जाकर के पैर जाकर के मार के चले आए हैं आप। पशुपति अलग नाराज है इधर। अब भाई नीतीश कुमार वगैरह जो है ये लोग वो हम लोग की तरफ कहते हैं कि वो शरीर के अंदर जो घुस जाने वाला जो जोंक होता है, केचुआ किस्म का, आपने हाथ मिलाया। भाई भारतीय जनता पार्टी चिराग पासवान मांझी के साथ मिलकर के 40 सीटों पर लड़ती, कोई दिक्कत नहीं था। 40 की 40 सीट पे आपकी जीत की जो है वो उसकी गुंजाइश थी। नीतीश कुमार से आपने हाथ मिला लिया, पता नहीं किस बात का डर है, कौन फीडबैक देता है Bihar के बारे में। तो खैर आपने जब कुल्हाड़ी मारी ली है तो खून तो निकलेगा, दर्द भी होगा, चोट भी होगा, क्योंकि नीतीश कुमार अभी कायदे से ब्लैकमेल भी करेंगे।
हम्म और आखिरी खबर में बात भूपेश बघेल की। लोकसभा चुनाव से पहले छत्तीसगढ़ के पूर्व सीएम भूपेश बघेल की मुश्किलें बढ़ सकती है। आर्थिक अपराध शाखा यानी कि ईओडब्ल्यू ने ईडी की सौंपी गई जांच रिपोर्ट के आधार पर उनके खिलाफ केस दर्ज किया है। भूपेश बघेल के खिलाफ महादेव ऑनलाइन सट्टेबाजी घोटाले में केस दर्ज किया गया है। ईडी महादेव सट्टा ऐप पर करीब एक साल से कार्रवाई कर रही है। विधानसभा चुनाव के दौरान भी भूपेश बघेल का नाम सामने आया था। अब इस मामले में केस दर्ज कर लिया गया है। बता दें कि भूपेश बघेल को कांग्रेस ने राजनांदगांव लोकसभा सीट से उम्मीदवार भी बनाया है। अब क्या करेंगे भूपेश बघेल?
वो तो सबसे पहले अपने मन की बात करेंगे बघेल साहब। राहुल गांधी अभी लौट के आएंगे तो कल बोल देंगे कि भाई हम मेरा नाम हटा लो। वो लड़ना नहीं चाह रहे थे, जबरदस्ती लड़वाया जा रहा था। वो उम्मीदवार नहीं बनना चाह रहे थे, मालूम है कि राजनांदगांव से वो जीतेंगे नहीं, हार सुनिश्चित है। तो तो वो लड़ना नहीं चाह रहे थे, तो पहला काम ये करेंगे और ये बहाना हो जाएगा कि हमारा नाम आ गया है। नाम क्यों आया है? विधानसभा चुनाव के समय नोटों का पहाड़ मिला था, जो लोग नोट के गड्डियों के साथ पकड़े गए उनसे पूछा गया भाई किसके लिए, तो उन्होंने बताया मुख्यमंत्री के लिए लेके जा रहे हैं। तो बघेल साहब का उस समय ही नाम आया था। फिर तमाम तरह के लोग आए, अलग अलग वीडियोस आए, लोगों का कन्फेशन आया जिसमें बताया गया ये महादेव सट्टा ऐप के पीछे चीफ मिनिस्टर दफ्तर और चीफ मिनिस्टर स्वयं इसमें इन्वॉल्व है कि कैसे वो चले, कैसे कैसे कब कब पैसे लेते थे, कैसे उसके ऊपर एक्शन नहीं होता था। आप समझिए इस बातों को। और इनके ही कहने पे ये लोग दुबई शिफ्ट कर गए। तो अब तो हिसाब किताब देना होगा। राहुल गांधी कितनी भी धमकी देते रहे कि ईडी सीबीआई वालों को छोड़ेंगे नहीं, कार बहुत ही खतरनाक कार्रवाई करेंगे जब आप हमारी सरकार आएगी। तो आपके भी सरकार आ नहीं रही है, तो आप रिलैक्स कर सकते हैं और ईडी अपना काम कर सकती है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश और विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, capital TV को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।